नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी जो पटवारी की एग्ज़ाम होने वाली है आगामी महीनों में, उसमें आपको जो सब्जेक्ट होते हैं कुछ इंपॉर्टेंट्स, जैसे करंट अफेयर्स हुआ और एमपी हुआ, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है आपका जो है पंचायती राज एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था। तो ये आपके जो तीन सब्जेक्ट होते हैं बहुत अहम होते हैं और स्कोरिंग भी होते हैं आपको यदि बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो। तो इसको आप कहाँ से ऑब्जेक्टिव वाइज कवर कर सकते हो, वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न होते हैं वो आप कहाँ से कवर कर सकते हो, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और बिल्कुल वस्तुनिष्ठ ही बताऊंगा मैं, एकदम मतलब डिस्क्रिप्टिव वाला नहीं बताऊंगा कि थ्योरी आप कहाँ से पढ़े ये पढ़े, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। आज मैं इस वीडियो में बस आपको ये बताऊँगा कि आप जो ऑब्जेक्टिव टाइप्स होते हैं वो कहाँ से पढ़े इन इन सब्जेक्ट को, और उनकी बुक्स भी बताऊंगा मैं। तो बने रहिए वीडियो पे। उससे पहले जो लोग चैनल पे नहीं हुआ है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश में लगातार पेपरों में पटवारी भर्ती का दौर चल रहा है, तो वो लगभग नहीं नहीं करते, आप मान के चलिए कि जो आपके चुनाव होने वाले हैं 2023 में, उसके पहले लगभग आपकी पटवारी की एग्ज़ाम भी हो जाएगी, ग्रुप फोर की भी एग्ज़ाम हो जाएगी, I T I T O की भी एग्ज़ाम हो जाएगी और स्टेनो ए एस I और स्टेनो एस I की भी आपकी एग्ज़ाम हो जाएगी। ये सारी जो तमाम प्रकार की एग्ज़ाम्स है वो चुनाव के पहले पहले हो जाएगी। अभी हो सकता है अभी एक दो महीने का गैप है अभी एग्ज़ाम्स में, बट एग्ज़ाम्स अपने टाइम टू टाइम होने लगेगी। तो उस बीच में आपकी पटवारी की भी एग्ज़ाम होगी। तो पटवारी की एग्ज़ाम में आप बहुत से बच्चों को क्या होता है ना कि डिस्क्रिप्ट डिस्क्रिप्टिव पढ़ने में आलस आते हैं, थ्योरी पढ़ने में आलस आता है, तो वो ज़्यादा से ये प्रीफर करते हैं कि यार कोई ऑब्जेक्टिव टाइप्स बुक मिल जाए तो हम उसी से पढ़ ले तो हमारा कवर हो जाएगा। तो हाँ, ऐसा बहुत होता है कि ऑब्जेक्टिव टाइप्स में भी आपका पूरा कोर्स कवर हो जाता है, बस आपको पढ़ने होते हैं ऑब्जेक्टिव्स, उस ऑब्जेक्टिव्स में सारा आपका पूरा जो कोर्स है वो कवर हो जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा पटवारी के लिए जो आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हो,
पंचायती राज का जितना भी प्रश्न पत्र आया हुआ है वो सारा है, और कुछ अलग अलग जो जितने भी टॉपिक उन्होंने डिसाइड किए हैं पंचायती राज और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में, पैंतीस से चालीस टॉपिक उन्होंने बनाए हैं और उनमें सबके ऑब्जेक्टिव हैं, कुछ भी थ्योरी नहीं है उस बुक में। अच्छी लगी, श्री कबीर प्रकाशन की बुक है। तो।
तो सबसे पहले आप बुक देख लो, बुक आपकी ये बुक है, ठीक है। तो ये बुक है आपके सामने जो कि ये कबीर पब्लिकेशन की बुक है और जो है इसके जो ऑथर है, लेखक है, वो संजय डांगी करके है। तो ये जो ये बुक है इनकी, ये इस बेस्ट पटवारी के उसके ऊपर ही बनी है पूरी। और इसके जो है ग्रामीण अर्थव्यवस्था एवं पंचायती राज उसके है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का महासागर। इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर विगत वर्षों में पीईबी में द्वारा पूछे गए सारे पेपर्स है जो उसमें आए थे आपके, और उसके अलावा इसमें प्रत्येक टॉपिक के फ्लो चार्ट द्वारा तथ्यों को दर्शाया गया। तो फ्लो चार्ट के द्वारा इसमें दर्शाया गया, तो मैं आपको दिखा देता हूँ इस बुक का, और इंडेक्स भी मैं आपको पढ़ के दिखा दूंगा। ये देखो, ये आपका जो फ्लो चार्ट है और सारे आपको इसमें वस्तुनिष्ठ मिलेंगे और पूरा आपका जो है ये जो सिलेबस है इसका ये पूरा कवर करेगा। तो ये आपकी कबीर पब्लिकेशन की बुक है और इसकी प्राइस भी बहुत कम है। इस पर लिखा है वन थर्टी लिखा है इस, इस बुक पे प्राइस। आप शॉप वॉप से लोगे तो हो सकता है थोड़ा बहुत आपको डिस्काउंट मिल जाएगा।
तो ये है आपकी बुक। अब मैं थोड़ा सा आपका इंडेक्स पढ़ के दिखा देता हूँ इस बुक का। ये बुक पूरी आपको थ्योरी बुक बिल्कुल नहीं है, ये पूरी ऑब्जेक्टिव है, पूरा कवर है इसमें। मैं आपको थोड़ा सा इंडेक्स पढ़ के दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपका भारत में पंचायती राज एवं ऐतिहासिक विकास, पंचायती राज से संबंधित प्रमुख समितियाँ, पंचायती राज संस्था एवं संवैधानिक दर्जा, पंचायतों एवं नगर पालिका से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद, शहरी शासन के प्रकार, पेशा अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे, जिला योजना समिति, महानगर योजना समिति, सहकारी समिति और सहकारी आंदोलन, राज्य वित्तीय आयोग। फिर बात करते हैं मध्य प्रदेश में पंचायती राज एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था। तो इसमें आपके मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम, मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज, मध्य प्रदेश में नगरीय स्थानीय स्वशासन, मध्य प्रदेश में सिंचाई एवं बहुउद्देश्य परियोजना, सिंचाई की विधियाँ, मध्य प्रदेश में कृषि, प्रमुख फसलों का वनस्पतिक नाम, कृषि से संबंधित उत्पादन, फसलों का वर्गीकरण, ऐसे तमाम प्रकार के आपके जो है सारे टॉपिक्स इसमें कवर करे गए हैं ऑब्जेक्टिव वाइज, ठीक है। मध्य प्रदेश का पशुपालन, वन, खनिज, उद्योग, योजनाएं, पंचवर्षीय योजनाएं, आर्थिक संरक्षण, ये सारी चीज़ें। और पटवारी की जो आपकी एग्जाम हुई है, जो आपके संबंधित अन्य महत्वपूर्ण जो प्रश्न है वो भी इसमें दिए गए हैं। और पटवारी के जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर 2017 के, उससे सारे आपके क्वेश्चंस इसमें दिए गए हैं। तो आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। जिसको थ्योरी पढ़ने का शौक है और जिसने थ्योरी पढ़ने का शौक है और जिसको थ्योरी पढ़ने के बाद आपको ऑब्जेक्टिव लगाना है तो भी आप ये बुक प्रेफर कर सकते हो। एक और बार मैं आपको दिखा देता हूँ बहुत अच्छे से, ये बुक है, आप देख लीजिए। आपको मैं लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से जाके खरीद सकते हो, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी आप खरीद सकते हो आपके नज़दीकी बुक स्टोर से। तो ये है आपकी कबीर पब्लिकेशन की बुक। तो ये तो हो गया आपका पंचायती राज एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था। अब बात करते हैं एमपी की। तो एमपी भी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एमपी आप कहाँ से कवर कर सकते हो, ज़्यादा मैं कुछ नहीं बताऊंगा, बहुत आ, कम कम प्राइस की बुक से ये। ये जो मैंने करंट अफेयर की बताई थी आपको साठ सत्तर मिल जाएगी, ये आपको इस पर वन थर्टी लिखा है तो लगभग आपको सौ एक सौ बीस में आपको ये बुक मिल जाएगी करंट अफेयर्स के लिए। उसके लिए मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। तो करंट अफेयर्स के लिए आप मेरे पास एक बुक है, ये स्पीडी करके आप बुक आती है, इसको इससे आप पढ़ सकते हो करंट अफेयर का। इसमें आपके एक हज़ार प्लस आपके ऑब्जेक्टिव, आप मैं यहाँ पे इसको दिखा सकता हूँ, यहाँ पर एक हज़ार प्लस आपके ऑब्जेक्टिव है, प्लस इसके लास्ट में आपके इसका आंसर भी दिए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे लास्ट में इसमें आंसर भी दिए गए और इसमें कौन कब क्या कहाँ है वो भी इस बुक में आपका दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हो करंट अफेयर कौन कहाँ कब और सब कुछ दिया गया है इसमें। कंपनी के सीईओ और एक्स वाई जेड जितने भी नाम बदले गए हैं चीज़ों के, वो सारी चीज़ इसमें दी गई है। तो इसमें से आपका करंट अफेयर बहुत अच्छे से और बहुत हद तक आपका कवर हो जाएगा। और इसको अभी अब रिसेंटली ख़रीदना, जो आपकी लगभग जैसे मान लीजिए अभी आपका जो चल रहा है, अभी चल रहा है आपका मई, तो आपको नहीं, नहीं करते अप्रैल तक की ये मिल जाएगी करंट अफेयर की स्पीड ही। और लगभग इसका ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, आपकी साठ या सत्तर रुपये की आएगी, बहुत ही कम प्राइस है। इससे आपका बहुत ज़्यादा अच्छा से करंट अफेयर कवर हो जाएगा इंडिया का पूरा। और लगभग आजकल इसी पैटर्न पे आपके जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं ऊट पटांग मध्य प्रदेश व्यापम में, तो आपको ये पढ़ना ज़रूरी है। और एमपी के लिए भी आप पढ़ सकते हो, एमपी का जो करंट अफेयर होता है उसके लिए भी बुक आती है, तो आप उससे भी प्रीफर करते हैं। फिर बात करते हैं आपकी इंपॉर्टेंट एमपी का। तो एमपी की बुक बुक तो नहीं बताऊंगा बट एक मैं शॉर्ट नोट्स टाइप एक बुक आती है तथ्य बाण करके, वो मैं आपको बताऊंगा, वो कुछ इस प्रकार की दिखती है, ठीक है। ये तथ्य बाण करके बुक है, ये आपके मात्र पचास रुपए की मिलेगी। इसमें आप पचास रुपए में सब कुछ पढ़ सकते हो, सब कुछ एमपी का लगभग बेसिक से लेके बहुत लेवल तक का आप इसमें पढ़ सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो सब कुछ चित्र द्वारा आपका जो जिला टॉपिक वॉपिक सब कुछ दिया है इस बुक में, आप देख सकते हो। मात्र पचास रुपये की मिलेगी, तो इससे आप एमपी बहुत अच्छे से कवर कर सकते हो। तो ये तीन जो टॉपिक होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं पटवारी में। यदि आपने ये भी पढ़ लिए तीन टॉपिक्स तो बहुत सारा आपका कवर हो जाएगा। तो जो मैंने बुक बताई है आपकी ग्रामीण अर्थव्यवस्था और पंचायती राज की, वो बुक आप आसानी से ले सकते हो और उसके ऑब्जेक्टिव आप लगा सकते हो। बहुत सारे मतलब पूरा सिलेबस पूरा ऑब्जेक्टिव वाइज है, तो आप उसको पढ़ सकते हो। तो होप सो यही हमने आपको बताना था। होप सो आपको चीज़ समझ में आई होगी। चीज़ समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।